परिचय नमस्कार दोस्तो आप देख रहे हैं कि टेबल पर फल रखे हुए हैं हमारे पाँच आम हैं तीन सेब और दो अननास हैं इसे इस तरह से बताना आकड़ों का प्रबंधन कहा जाता है मान लीजिए कि आप अपने पसंदीदा बल्लेबास के पिछले विश्वकप के आकड़े जानना चाहते हैं आप इसे कैसे जानेंगे? आपको स्कोर बुक में देखना होगा स्कोर बुक में ये सभी आकड़े होते हैं आकड़ों का प्रबंधन सूचना को स्रक्षित रखने का नाम है आओ सीखें सारणियों का प्रयोग करके आकड़ों का अभिलेखन करना दंड आलेख की सहायता से आकड़ों का प्रदशन करना सारणी का संघटन दोस्तों, जब चीजें सही रूप से रखी हुई हों तो उन्हें पाना आसान होता है सुव्यवस्थी चीजों का प्रयोग आसान होता है इसी तरह संघटित आकड़ों की व्याख्या आसान होती है असंघटित आकड़ों को कच्चे आंकड़े कहते हैं हम इन आकणों को सारणी के प्रयोग से सही तरेक्टे से सजा सकते हैं। सारणी हमें आकणों को सुवेवस्थि धन्ग से रखने में सहायता करती है। मिलान चिन आएए अवे गतिविधी करते हैं। दो पासे लें। दोनों पासों को एक साथ फेकें और देखें कितनी बार दोनों पासों के अंकों का योग नौ से ज्यादा होता है। यह भी देखें कितनी बार उनका योग नौ से कम था। इस कदिविधी को बीज बार करें और सारणी में दरज करें। हमने देखा कि चिनित करना आकणों के अभिलेखन में सहायक है। इन्हें मिलान चिन कहते हैं। पाँच पाँच करके गिनने के बजाए पाँच के बाद गिनिती को फिर से शुरू करतें और करना में एक शेश चिन जोडतें। यह करना को फीवर बना देगा। दंड आलेक दिये गए लेखा चित्र को हम दंड आलेक कहते हैं। ये लेखा चित्र आगणों को दर्शाने का एक अन्य तरीका है। एक दंड आलेक आगणों को दर्शाने के लिए दंड का प्रियोग करता है। दिये गए आलेक में विशय को नीचे और चात्रों की संख्या को दंड आलेक के बगल में लिखा गया है। हम ने क्या चर्चा की? आव वैवस्थित आकड़ों को कच्चे आकड़े कहते हैं। सूव्यवस्थित आकड़ों की व्याख्या आसान होती है। आकड़ों को सारणी, मिलानचिन्न और दंड आलेक की सहायता से वैवस्थित किया चा सकता है। झाल झाल